हेलो एवरीवन, खमा गणिसा, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे से होंगे। मैं भी बढ़िया से हूँ। तो आज मैंने सुबह है ना ब्लॉग स्टार्ट किया था, बट क्या है पूरा नहीं हो पाया, वो बाद में टाइम ही नहीं मिला। तो अभी जो आज मैंने जो नाश्ता बनाया था तो वो आपके साथ में मैं शेयर करूँगी, तो देखिएगा आप, अच्छा है। आ, आपके लिए भी ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और सुबह बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। आप बना के ज़रूर देखिएगा। सूजी के sandwich बोल लीजिए आप, आ, एक तरीके से हल्का फुल्का अच्छा नाश्ता है, छोटे बच्चों को तो स्पेशली बहुत अच्छा लगेगा, आप बना के देखिएगा।
तो ये सूजी है, एक गिलास सूजी ली थी मैंने, ये तो थोड़ी सी बची है, सुबह नाश्ते में बना दिया है मैंने, तब तो जल्दी जल्दी बन नहीं पाता है ना, वीडियो बनाने का टाइम नहीं होता है। और ये है सूजी, एक गिलास ली थी मैंने और आधा किलो छाछ डाली थी, तो रात को ही मैंने इसे भिगो के छोड़ दिया था। और सुबह मैंने इसमें अपने नमक डाल दिया अपने टेस्ट के हिसाब से और थोड़ा सा सोडा डाल दिया था, ठीक है।
तो हमें थोड़ा सा हल्का सा घी लगाना है इसमें, ऑयल या घी आप कुछ भी ले सकते हो। sandwich मेकर होता ही अधिकतर सभी के घर में, अगर ना हो तो sandwich बनाने का सांचा होता है जो हम बनाते हैं, वो हो तो उसमें भी बन सकता है ये। तो हमने इसको थोड़ा सा ऑयल वगैरह लगा के, घी या ऑयल लगा के कर लेना है ब्रश से। और उसके बाद में जो हमने सूजी घोली हुई थी उसको धीरे धीरे फैलाना है इसमें, ज़्यादा मतलब मोटी उसमें नहीं करना है, लेयर में हल्की लेयर ही रखनी है। और इसको अच्छे से हम फैला देंगे हल्के हाथ से इस तरीके से। और मैंने इसको ऑन कर दिया है और ऐसे फैला देंगे हम इसको, तो ये धीरे धीरे पकता भी रहेगा और हमें हम इसको सेट भी कर देंगे। और अभी इसमें लगानी है हमें कुटी हुई लाल मिर्ची, थोड़ी थोड़ी लगानी है। अगर आपके बच्चे नहीं खाते हैं तो रहने दीजिएगा, और बड़ों के हिसाब से बना रहे हैं तो हल्की हल्की हमें कुटी हुई लाल मिर्ची लगानी है इस पर, जैसे पिज़्ज़ा के ऊपर लगाते हैं ना हम, उसी तरीके से। तो वो मैंने लगा दी है। और इसके बाद में मैं लूँगी आधी आधी, मैंने मतलब एक स्लाइस में से दो स्लाइस कर लिए।
चीज़ की। तो आधी आधी चीज़ स्लाइस मैंने दोनों तरफ़ लगा दी है, पूरी नहीं लगाएँगे। और इसके ऊपर मैंने लगाई है हरी चटनी, घर में बनी हुई है, बाहर की नहीं है। धनिए की, धनिए, हरी मिर्ची, टमाटर की थोड़ी थोड़ी लगा देंगे हम दोनों तरफ। बिल्कुल हाथ, हल्के हाथ से लगानी है क्योंकि अभी पेस्ट जो है वो गीला है। वैसे तो ऑन कर दिया है मैंने, लेकिन वो धीरे धीरे पक रहा है, तो बिल्कुल हल्के हाथ से लगाएंगे हम अच्छे से। और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, हल्का हल्का डालना है, दोनों तरफ डाल दिया है मैंने। और ये देखिए ये पक भी रहा है, इसे थोड़ा सा हम पकने देंगे। और ये बीच में थोड़ा सा मैं लगा देती हूँ चटनी। और इसके ऊपर जब ये हल्का सा पक जाएगा ना, तब इसके ऊपर हम वापस से पेस्ट डाल देंगे, सूजी का जो पेस्ट रखा है, आधी आधी चम्मच, बड़ी चम्मच है मतलब इतनी बड़ी चम्मच ले लीजिएगा <laughs> अपने हिसाब से देख लीजिएगा आप। दोनों तरफ बराबर डाल देंगे और छोटी चम्मच से बिल्कुल हल्के हाथ से हम इसे फैला देंगे इसके ऊपर, धीरे धीरे अच्छे से फैला देंगे हम। ज़्यादा मोटी लेयर नहीं करनी है, जितनी जैसे मतलब हमने नीचे लगाया था ना उसी तरीके से इसके ऊपर फैला देंगे। और ये हमने अच्छे से पेस्ट कर दिया है और हम इसे बंद कर देंगे और ग्रीन लाइट हो जाएगी, तब ये बन के रेडी हो जाएगा हमारा एक साइड से। तो ये देखिए इसे हम अब पलट देंगे, नीचे से ये हो चुका है अच्छे से और इसे हम पलट देंगे। वैसे तो ये दोनों साइड से काम करता है, लेकिन फिर भी अंदर से कच्चा रह जाए थोड़ा बहुत हल्का फुल्का तो ऐसे अच्छे से पक जाएगा। और दोबारा से बंद कर देंगे हम इसे ग्रीन लाइट होने तक। और ये देखिए, ये बन के रेडी है हमारा sandwich. गर्मा गर्म, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और बच्चों को, बड़ों को सबको अच्छा लगेगा नाश्ते के लिए। ज़रूर बनाइएगा आप। गरम है बहुत। और इन्होंने मेरा हाथ ऐसे पास से लिया है ना एकदम फ़ोन को करके, ऐसे लग रहा है मेरा हाथ <laughs> इतना मोटा ताज़ा। <laughs> और इसे मैं कट कर देती हूँ। ये दो पीस हो गए हमारे। और अभी दो के चार कर देंगे हम इन्हें। <laughs> ये देखिए।
तो गाइज़ ये बन गया है हमारा आज का नाश्ता और मैंने इसमें सॉस यूज़ किया है। सॉस के साथ में भी अच्छा लगेगा और अगर आप चटनी वगैरह के साथ खाना चाहो तो उसके साथ भी अच्छा लगेगा। तो अभी मैं कर लेती हूँ नाश्ता, आप भी बना के देखिएगा ज़रूर, ठीक है।
तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा आपको कैसा लगा, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। खमा गणिसा।